मांग में सिंदूर भरना सुहाग के निशानी क्यूं? विवाह के उसर पर एक संसकार के रूप में वधु की मांग में वर सिंदूर भरता है इसे ही सुमंगली क्रिया कहते हैं इसके पस्चात विवाही तिस्त्री अपने पती की दिरगायो की कामना करते हुए जीवन भर मांग में सिंदूर भरना हिंदू धर्म की परंपरा के अनुसार सुहागिन होने का प्रतीक माना जाता है उलिखनिय है कि हमारे शास्त्रों में पती को परमेश्वर का दर्जा प्रदान किया गया है मांग में सिंदूर भरने से इस्त्री के सौंदरे में व्रीधी तो होती ही है यह मंगल सुचक भी है इससे यह भाव प्रदर्शित होता है कि ब्रम्भ जोतीर में है और उस जोती का रंग लाल है देवी भागवत में भागवती ने स्वयम कहा है कि ब्रम्भ और शक्ति मैं एक ही हूँ हम दोनों मिलकर ही स्रिष्टी को जन्म देते हैं देवी शक्ति को लाल रंग प्रिये है शास्त्रों में विद्वा को मांग में सिंदूर लगाने का निशेद किया गया है क्यूंकि सद्वा इस्त्री को ही पुरुष का संजोग प्राप्त कर जनन्शक्ति बरकरा रखने का अधिकार रहता है हमारे शास्त्रकारों ने मांग में सिंदूर भरने का प्रावधान इसलिए किया क्यूंकि यह इस्थान ब्रम्रंद्र और अध्मी नामक मर्म के छीक उपर है जो पुरुष की अप्यक्षा इस्त्री में अधिक कोमल होता है सिंदूर में पारा जैसी धातू अधिकता में होने के कारण चेहरे पर जल जुरिया नहीं पड़ती इससे इस्त्री के शरीर में इस्थीत वैद्यूतिक उतेजना नियंत्रित होती है और यह मर्म इस्थान को बाहरी बुरे प्रभावों से भी बचाता है इसके अलावा सिंदूर का पारा इस्त्रीयों के सीर में होने वाले जुएं लीखों को भी नश्च कर देता है जी निस्त्रियों को सिमन्त या भीकुटी केंदर में यदि नागिन रेखा पड़ी हो तो समोद्रिक शास्त्र के मतानुसार इसे दुर्भागे का सुचक माना गया है अता उसके इस दोश के मिवारन के लिए भी उसे मांग में सिंदूर भरने की सलाह दिजाती है